हेलो स्टूडेंट्स, गुड इवनिंग। आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं PLANT PATHOLOGY का एक टॉपिक है जिसमें हम RUST OF WHEAT के बारे में पढ़ेंगे, यानी व्हीट में जो रस्ट डिजीज होता है उस डिजीज के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि व्हीट में जो रस्ट डिजीज होता है इसका इंट्रोडक्शन हम पढ़ लेते हैं, मतलब ये क्या है और ये किस तरह से पौधे को नुकसान पहुंचाता है और ये किस किस पौधे पर नुकसान पहुंचाता है और ये सबसे ज़्यादा जो है किस कंट्री में स्प्रेड होता है, इन सब चीज़ों के बारे में देखते हैं। तो इंट्रोडक्शन में हम ये देखते हैं कि जो व्हीट का रस्ट है एक फंगल डिजीज होता है, कवक के द्वारा होता है। That affects wheat, barley and rye stem, leaf and grains. जो अफेक्ट करता है, जो प्रभावित करता है व्हीट, बर्ली और राई पौधे के तने, पत्ती और ग्रेन्स मतलब दानों को अफेक्टेड करता है। और इसका जो इन्फेक्शन है अगर किसी क्रॉप में हो जाता है तो उस क्रॉप में 20% जो यील्ड है यानी जो प्रोडक्शन है उसका लॉस होता है, यानी टोटल प्रोडक्शन का 20% भाग लॉस कर जाता है अगर इस रोग का उस पर इफेक्ट हुआ तो। उसके बाद देखते हैं कि ये जो है सीरियस डिजीज कॉज करता है या एपिडेमिक्स होता है नॉर्थ अमेरिका में, मैक्सिको में और साउथ अमेरिका में। तो इन सब प्लेस में या इन सब कंट्री में ये डिजीज जो है एपिडेमिक होता है, सीरियस एपिडेमिक होता है, यानी बहुत अत्यधिक जो है फैलने वाला या बहुत तेज़ी से फैलने वाला सीरियस डिजीज है। उसके बाद इसमें देखते हैं in India it is seasonal. Bharat में ये जो रोग है सीजनल होता है, यानी सीजन वाइज जो है इस डिजीज का ट्रांसमिशन या इसका जो एपिडेमिक्स है वो होता है। इसमें हम देखते हैं काजल ऑर्गेनिज्म के बारे में। काजल ऑर्गेनिज्म क्या होता है, यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म या ऐसे पैथोजन जिसके द्वारा रस्ट डिजीज होता है उसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम समझते हैं कि जो काजल ऑर्गेनिज्म है वो पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसी है, जिसके द्वारा stem O R R black rust होता है। यहाँ पर आपको ये देखना है कि जो रस्ट होता है वो तीन प्रकार का होता है। एक stem O R R black rust होता है, एक stipe O R R yellow rust होता है और एक जो है leaf O R R orange brown rust होता है। तो ये तीन तरह के रस्ट डिजीज होते हैं और ये डिजीज तीन प्रकार की जातियों के द्वारा, पक्सीनिया ग्रामिनिस की या पक्सीनिया की तीन प्रकार की जातियों के द्वारा स्प्रेड होता या काज होता है। तो पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसी जो स्पीसीज है इसके द्वारा stem O R R black rust होता है। पक्सीनिया स्टेरीफॉर्मिस या जिसे जो है पक्सीनिया ग्लूमेरम भी कहते हैं, इसके द्वारा stem O R R yellow rust disease होता है। उसके बाद पक्सीनिया रिकॉन्डिटा ट्रिटिसी है या इसे जो है पक्सीनिया ट्रिटिसिंका O R R Puccinia रूबिगोवेरा भी कहते हैं। इस जाति के द्वारा leaf O R R orange brown rust होता है। तो तीन तरह के रस्ट जो पक्सीनिया की अलग-अलग जातियों के द्वारा पौधे में होते हैं। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि इस रस्ट का जब इन्फेक्शन प्लांट पर हो जाता है तो प्लांट पर जो सिम्टम्स हैं वो किस तरह से देखते हैं, यानी पौधे पर हम क्या देखकर पता कर पाएंगे कि इसमें रस्ट का इन्फेक्शन हो चुका है। तो उसके लिए हम देखते हैं कि अगर इस कवक का इन्फेक्शन गेहूं की पत्ती पर हुआ है तो गेहूं की पत्ती पर कुछ एरिया ऐसे बनते हैं जो डार्क ब्राउन या रेड कलर में स्पॉट लाइक या पॉस्ट्यूल्स लाइक स्ट्रक्चर्स बनाते हैं, जिस एरिया का जो सेल है वो डिस्ट्रॉय कर जाता है और एक स्पॉट लाइक या पॉस्ट्यूल्स लाइक स्ट्रक्चर्स इसमें बनता है, और जिस एरिया को जो है नेक्रोटिक एरिया ऑफ लीफ कहा जाता है। उसके बाद यहाँ पर देखते हैं कुछ ऐसा एरिया मतलब इलांगेटेड एरिया बनता है रेडिश या ब्राउन कलर का, जिसे यहाँ पर देखा गया यूरेडियल मास इसे कहते हैं। यूरेडियल क्या होता है कि जब कवक का माइसीलियम ग्रो कर जाता है तो उस माइसीलियम से कुछ स्टॉक शेप्ड मतलब कुछ स्टॉक एराइज करते हैं जो अपने लास्ट पॉइंट पर या अपेक्स पर स्पोर बियर करते हैं, जिसे यूरेडो स्पोर्स कहते हैं। तो इस पूरे एरिया में यूरेडो स्पोर्स का डेवलपमेंट होता है, तो ये एरिया जो है यूरेडियल मॉस कहलाता है। और जिस एरिया में ये मॉस दिखेगा वो एरिया डार्क ब्राउन या रेडिश कलर का होगा। उसके बाद अगर स्टेम में रस्ट का इन्फेक्शन हुआ या पौधे के तने में अगर इस कवक का इन्फेक्शन हुआ ओल्ड स्टेज में, तो यहाँ पर देखते हैं माइसीलियम में कुछ स्टॉक्ड स्पोर्स और बनते हैं जिसे टेलियो स्पोर कहा जाता है। और टेलियो स्पोर्स के द्वारा यानी अनेक टेलियो स्पोर्स का पूरा एक सीरीज होता है या पूरा एक ग्रुप होता है जिस संरचना को टेलिया कहा जाता है। और टेलिया के कारण कुछ सिम्टम्स पौधे के तने में हमें दिखते हैं जो रेडिश या ब्राउन कलर के होते हैं, जो ऐसे इलांगेटेड स्ट्रक्चर्स में तने में पाए जाते हैं। तो इस तरह से रस्ट का इन्फेक्शन यानी उस कवक का इन्फेक्शन गेहूं के पत्ती में और उसके तने में होता है। तो इस वीडियो में हम देखते हैं एक प्रकार के रस्ट के बारे में पढ़ते हैं जिसे कहते हैं stem O R R black rust. Stem O R R black rust जो गेहूं का होता है वो पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसी स्पीसीज के द्वारा होता है। पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसी नामक जो स्पीसीज है वो उसके द्वारा होता है। तो यहाँ पर हम black O R R stem rust के बारे में पढ़ते हैं। ब्लैक या स्टेम रस्ट को हम यहाँ पर देखते हैं। मान लीजिए गेहूँ की ये पत्ती है और ये पौधा है गेहूँ का, और इसकी पत्ती पर इस कवक का जब इन्फेक्शन होता है तो इस पर जो है एलांगेटेड रेडिश ब्राउन पस्ट्यूल्स बन जाते हैं और ये पस्ट्यूल्स जो है यूरेडिया के कारण बनते हैं। यूरेडिया का मतलब होता है कि ऐसे, ऐसी संरचना बनेगी जिसमें यूरेडियोस्पोर्स बनेगा, तो उस यूरेडियोस्पोर्स के बनने के कारण जो एरिया है, एलांगेटेड एरिया है, वो रेडिश या ब्राउन कलर का पस्ट्यूल्स शो करता है। तो यहाँ पर देखते हैं इस तरह का ये पस्ट्यूल्स है। उसके बाद पत्ती पर भी ऐसे एलांगेटेड पस्ट्यूल्स दिखता है जो किस कलर का होता है, रेडिश या ब्राउन कलर का होता है। और इस पस्ट्यूल्स में कुछ समय के बाद क्या निकलते हैं, यूरेडोस्पोर्स निकलते हैं। इसमें यूरेडोस्पोर्स निकलेगा, यानी जब यूरेडिया या जो रेडिश ब्राउन कलर का पस्ट्यूल्स है जब ये बस्ट होते हैं, जब फटते हैं, तो इसमें ब्राउन पाउडर लाइक स्ट्रक्चर्स निकलते हैं, जो ब्राउन पाउडर के रूप में क्या होता है, यूरेडोस्पोर्स होता है। यहाँ पर हम देखते हैं another kind of pustules telia develop later in the same sorus O R R independently, यानी एक दूसरे प्रकार का पस्ट्यूल्स भी इस पौधे में डेवलप होता है जिसे कहा जाता है टेलिया। ये थोड़ा सा और डार्क कलर का होता है और ये तब बनता है जब पौधा ओल्ड हो जाता है, यानी पौधा जब ओल्ड हो जाएगा तो उस स्टेज में इसी सोरस पर या इसी माइसीलियम में जो स्पोर बनाने वाली संरचनाएँ हैं उसी स्पोर बनाने वाली संरचनाओं में टेलियोस्पोर्स भी बनने लगता है, जिससे ये जो पोस्ट्यूल्स है वो थोड़ा और डार्क हो जाता है, तो जिसे हम टेलिया कहते हैं। और ये जो है डेवलप होता है उसी माइसीलियम के हाइफा पर या उसी सोरस पर या फिर स्वतंत्र रूप से दूसरे हाइफा पर या माइसीलियम में डेवलप होता है। टेलिया जो होता है वो डार्कर होता है। डार्कर होने का मतलब क्या होगा कि जो टेलिया, जब टेलिया इसमें बन जाता है, टेलिया का मतलब कि जब इसमें टेलियोस्पोर बनाने की संरचनाएँ इसमें ग्रो कर जाती हैं तो ये एरिया जो पोस्ट्यूल्स होता है वो थोड़ा डार्क हो जाता है, जो लगभग ब्राउन या ब्लैक कलर का हमें दिखता है। और अनेक जो है फिजियोलॉजिकल चेंजेस पौधे में होते हैं रस्ट इन्फेक्शन के बाद। यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट में, नेक्स्ट स्टेप में हम देखते हैं life cycle of Puccinia graminis tritici. Puccinia graminis tritici का जो डिजीज साइकिल या आप लाइफ साइकिल कह लीजिए इसको, लाइफ साइकिल जो होता है इसके बारे में हम यहाँ पढ़ेंगे। पक्सीनिया ग्रेमिनिस जो होता है वो एक हेट्रोसियस रस्ट होता है। हेट्रोसियस रस्ट का मतलब होता है ऐसा रस्ट जो या ऐसा फंगस जो अपना लाइफ साइकिल दो होस्ट पर कंप्लीट करता हो, यानी इसका पूरा लाइफ साइकिल केवल एक ही होस्ट पर ना होता हो, यानी इसमें दो होस्ट होता है। और ये प्रत्येक होस्ट में स्प्रीड होता है एयरबॉर्न स्पोर्स के द्वारा, यानी इस रस्ट में या कवक में कुछ ऐसे स्पोर्स होते हैं जो एयर में ब्लो होते रहते हैं या उड़ते रहते हैं और उड़-, उड़ते हुए जो है क्रॉप्स में पहुंच करके पौधे में इन्फेक्ट करके अपना इफेक्ट शो करते हैं। तो यहाँ पर देखा गया कि जो पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटिसी है इसमें पांच प्रकार के स्पोर्स का निर्माण होता है। ये ऐसा कवक है जिसमें पांच प्रकार के स्पोर्स का निर्माण होता है, जिसमें से पहला स्पोर्स है यूरेडो स्पोर्स, दूसरा है टेलियो स्पोर्स, तीसरा है बेसिडियो स्पोर्स और चौथा है पिक्नियो स्पोर्स और पांचवा है एसियो स्पोर्स। तो इस तरह से टोटल जो है इसके लाइफ साइकिल में पांच प्रकार के स्पोर्स का निर्माण होता है, जिसमें तीन प्रकार के स्पोर्स का निर्माण व्हीट प्लांट पर होता है, यानी जब इस कवक का इन्फेक्शन व्हीट प्लांट पर होता है तो उस प्लांट पर तीन तरह के स्पोर का निर्माण होता है। बाकी जो दो तरह के स्पोर्स बनते हैं वो अल्टरनेट होस्ट में बनते हैं। जो अल्टरनेट होस्ट क्या होता है, बारबेरिस बल्गेरिस होता है। बारबेरिस बल्गेरिस जो अल्टरनेट होस्ट है उस पर दो तरह के स्पोर्स पक्सीनिया ग्रेमिनिस के बनते हैं, एक पिक्नियोस्पोर्स और दूसरा एसियोस्पोर्स। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि किसी भी स्पोर्स को, किसी भी प्रकार के स्पोर्स को जर्मिनेशन के लिए, जर्मिनेशन के लिए मॉइस्चर की आवश्यकता होती है, नमी की आवश्यकता होती है और लगभग 100% ह्यूमिडिटी की आवश्यकता होती है, जिसके कारण या जिसके द्वारा ही जो स्पोर हैं वो जर्मिनेट कर सकते हैं। ऑप्टिमम टेम्परेचर की भी आवश्यकता होती है जर्मिनेशन के लिए। लगभग टेम्परेचर होना चाहिए 15 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस के बीच में। अगर इन्वायरमेंट का टेम्परेचर 15 से 20 डिग्री सेल्सियस है तो इसमें से जो स्पोर्स हैं वो जर्मिनेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखा गया कि स्पोरुल्यूशन के पहले, यानी जब तक कवक में स्पोर का फॉर्मेशन नहीं हो जाता तब तक पौधे पर कोई भी सिम्टम्स शो नहीं होता है, यानी पौधा जो है वो क्या रहता है, एसिम्प्टोमेटिक रहता है। पौधा जो है वो एसिम्प्टोमेटिक रहेगा।
चलिए इसमें देखते हैं हम, इसमें जो फिगर दिया गया है ये व्हीट प्लांट है और व्हीट प्लांट जो है एक होस्ट होता है पक्सीनिया ग्रेमिनिस का। तो व्हीट प्लांट में जब इस कवक का इन्फेक्शन होता है तो कवक जो है सेल के बीच-बीच में हाइफा बनाते हैं और हाइफा जो है हाउस्टोरिया बनाते हैं। हाइफा जो है वो हाउस्टोरिया बनाते हैं और हाउस्टोरिया के द्वारा जो कवक है वो सेल से न्यूट्रिशन लेता है। उसके बाद ये माइसीलियम कुछ समय तक ग्रो करने के बाद एक स्टॉक्ड स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। एपिडर्मिस के अंदर ही एक स्टॉक्ड स्ट्रक्चर्स बनाते हैं जो अपने अपेक्स पर एक स्पोर बियर करते हैं जिसे यूरेडो स्पोर्स कहा जाता है। तो यूरेडो स्पोर्स के बारे में हम देखते हैं। तो यहाँ पे जो यूरेडो स्पोर्स होता है ये ओवल होता है और इसमें नीचे स्टॉक लगे होते हैं। उसके बाद ये जो है ब्राउन कलर का होता है और सिंगल सेल्ड होता है, टोटल सिंगल सेल इसमें पाए जाते हैं। उसके बाद इसमें जो है जर्म पोर की संख्या अगर देखा जाए तो इसमें जो जर्म पोर हैं, इस जर्म पोर की संख्या टोटल चार होती है। ऐसे ऐसे इसमें चार जो है जर्म पोर होते हैं और ये सिंगल सेल्ड स्ट्रक्चर्स होते हैं। और इसका जो वाल होता है, इसका जो आउटर वाल होता है जिसे एक्जोस्पोर कहते हैं, एक्जोस्पोर पर जो है अनेक स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स या कांटे नुमा संरचनाएँ पाई जाती हैं। तो इस तरह के एक्जोस्पोर्स को, इस तरह के एक्जोस्पोर्स को इकाइन्यूलेट एक्जोस्पोर्स कहते हैं, इकाइन्यूलेट एक्जोस्पोर्स। तो ये जो है यूरेडोस्पोर बन गया। अब यूरेडोस्पोर्स जो है इस स्टॉक से अलग होकर के टूटकर और एयर के द्वारा स्प्रेड होकर के अदर प्लांट को इन्फेक्ट करेगा। उसके बाद जब प्लांट जो है ओल्ड हो जाता है तो उसी माइसीलियम पर या फिर अलग माइसीलियम पर एक तीसरे प्रकार, सॉरी, एक दूसरे प्रकार का स्पोर्स बनता है जिसे टेलियोस्पोर कहते हैं। और जो टेलियोस्पोर्स होता है ये स्टेम या लीफ शीथ पर डेवलप होता है। ये भी डार्क या ब्राउन टू बैक मतलब ब्लैक कलर का होता है और ये भी स्टॉक्ड होता है। इसमें दो सेल्स होते हैं और ये स्मूथ वाल्ड इसका होता है और इसमें जो है जर्म पोर पाए जाते हैं, एक में एक जर्म पोर पाया जाता है, जर्म पोर मिलेगा इसमें भी। उसके बाद ये जो टेलियोस्पोर्स है, टेलियोस्पोर्स जो है ये जब जर्मिनेट होते हैं, जर्मिनेट होते हैं तो ये जो है एक टेलियोस्पोर के द्वारा चार हैप्लॉयड बेसिडियोस्पोर्स बनता है, चार हैप्लॉयड बेसिडियोस्पोर्स बनेगा। यानी यहाँ पर हमें ये समझना है कि जो पक्सीनिया ग्रेमिनिस है, जब वो होस्ट प्लांट पर, यहाँ जो टोटल ये बनाया गया है ये पक्सीनिया ग्रेमिनिस का लाइफ साइकिल व्हीट पर है, व्हीट प्लांट पर इसमें माइसीलियम ग्रो हुआ, कुछ समय के बाद इसमें यूरेडोस्पोर्स बना और यूरेडोस्पोर्स जो है ये स्प्रीड होते हैं एयर के द्वारा अदर प्लांट को भी इन्फेक्ट करते हैं। उसके बाद इसी प्लांट में, इसी प्लांट में कुछ समय के बाद इस माइसीलियम पर एक दूसरे तरह का स्पोर्स बनने लगता है जिसे टेलियोस्पोर कहते हैं, जो बाई सेल्ड होते हैं या दो सेल के बने होते हैं और इसमें प्रत्येक में एक एक जर्म पोर पाया जाता है और इसका वाल जो है स्मूथ होता है। अगर यहाँ पर टेलियोस्पोर और यूरेडोस्पोर्स में डिफरेंस की बात करें तो जो यूरेडोस्पोर्स है उसमें जो बाहर का वाल है वो उसमें स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं, जिसे हम इकाइन्यूलेट टाइप का एक्सोस्पोर्स कहते हैं, जबकि इसमें जो भित्ति होती है वो स्मूथ होती है, उसमें स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स नहीं पाए जाते हैं। उसके बाद जो टेलियोस्पोर्स होता है, टेलियोस्पोर्स जो है ये जर्मिनेट करके, टेलियोस्पोर्स जो है वो जर्मिनेट करके चार बेसिडियोस्पोर्स का निर्माण करते हैं। यानी टेलियोस्पोर के एक सेल से टोटल चार बेसिडियोस्पोर्स का निर्माण होता है और ये बेसिडियोस्पोर्स जो है हैप्लॉयड होते हैं। बेसिडियोस्पोर्स जो हैं वो हैप्लॉयड होते हैं। अब ये बेसिडियोस्पोर्स जो है इस गेहूँ के पौधे को इन्फेक्ट नहीं करता है। अब ये जो है अपने अल्टरनेट होस्ट तक एयर के माध्यम से पहुंचेगा और इसका जो अल्टरनेट होस्ट है वो है बर्बेरिस वल्गेरिस, यानी एक अल्टरनेट प्लांट है बर्बेरिस वल्गेरिस। तो बर्बेरिस वल्गेरिस में बेसिडियोस्पोर्स जो है वो इन्फेक्ट होगा और इन्फेक्ट होने के बाद, इन्फेक्ट होने के बाद बनाएगा माइसीलियम। तो यहाँ पर देखते हैं कि जो बेसिडियोस्पोर होता है वो इन्फेक्ट करता है अल्टरनेट होस्ट को, यानी बारबेरिस वल्गेरिस को। बेसिडियोस्पोर जो है वो जर्मिनेशन करने के बाद हैप्लॉयड माइसीलिया बनाते हैं इनसाइड बर्बेरी लीफ, यानी बर्बेरी लीफ के अंदर बेसिडियोस्पोर्स जब पहुंचते हैं तो जर्मिनेट होकर के हैप्लॉइड माइसीलिया बनाते हैं, क्योंकि बेसिडियोस्पोर्स जो है वो हैप्लॉइड होते हैं और वो टेलियोस्पोर्स के जर्मिनेशन से बनते हैं। तो हैप्लॉइड माइसीलिया जब बनेगा तो हैप्लॉइड माइसीलिया जो है एक स्पेशल स्ट्रक्चर डेवलप करता है जिसे पिकनिया कहते हैं। यहाँ पर शो किया गया है, ये बारबेरिस बल्गेरिस का लीफ है और इस लीफ पर एक एरिया शो किया गया और जिस एरिया को कहा गया पिकनिया। पिकनिया क्या है? पिकनिया जो है जब, जब इस बारबेरिस बल्गेरिस लीफ पर बेसिडियोस्पोर्स पहुंचता है तो पहुंचने के बाद माइसीलियम बनाता है और माइसीलियम बनाने के बाद ये जो है एक मास लाइक स्ट्रक्चर्स बनाता है जिसे पिकनिया कहते हैं। और पिकनिया जो है ये फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर्स होता है जो पत्ती के अपर सरफेस पर पाया जाता है और इसके पास एक ऑस्टियोल होता है। ऑस्टियोल मतलब एक छिद्र होता है। छिद्र होगा क्योंकि इसके अंदर जो है एक दूसरे प्रकार का स्पोर बनेगा जिसे कहा जाता है एसियो स्पोर। तो यहाँ पर देखते हैं कि जो पिकनिया है, पिकनिया में बहुत सारे हाइफी हैं जो माइसीलियम बनाते हैं, सभी हैप्लॉइड होते हैं जो बेसिडियोस्पोर के जर्मिनेशन से बनते हैं और इसमें ऑस्टियोल होता है। कुछ समय के बाद क्या होता है, इस माइसीलियम के द्वारा, इस माइसीलियम के द्वारा या इस माइसीलियम में सेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स बनते हैं, जैसे स्पर्मेटिया बन गया या फ्लेक्सस हाइफी बन गया, स्पर्मेटिया या फ्लेक्सस हाइफी बन गया। इसमें क्या होता है कि दो अपोजिट स्टैन वाले जो हाइफा हैं उनके बीच में सेल का फ्यूजन होता है और फ्यूजन होने से, फ्यूजन होने से एक नेक्स्ट टाइप का स्पोर्स बनता है जिसके जर्मिनेशन से डाइकैरियोटिक माइसीलियम डेवलप होता है और डाइकैरियोटिक माइसीलियम से फिर जो है डेवलप होता है एक अदर टाइप का स्पोर्स जिसे कहा जाता है एसियो स्पोर्स। कहने का मतलब ये होगा कि ये जो पिकनिया है, पिकनिया के अंदर जो है पिकनियो स्पोर बनेगा और पिकनियो स्पोर के बाद जो है जो माइसीलियम होगा वो लास्ट में बनाएगा एसियो स्पोर, यानी दो तरह के स्पोर का निर्माण बारबेरिस बल्गेरिस में होता है। तो इस तरह से जो एशिया होता है, अगर एशिया मतलब जिसमें अनेक एसियो स्पोर बने हैं, वो येलो कलर के कप शेप्ड रिसेप्टिकल्स होते हैं जो अनेक एसियो स्पोर्स के चैन को बियर करते हैं या जिसमें अनेक जो है एसियो स्पोर्स पाए जाते हैं।
और एसियोस्पोर्स जो है ये येलो कलर के होते हैं, इकाइन्यूलेट होते हैं, मतलब जिसके सरफेस पर इकाइन मतलब स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर, कांटेनुमा संरचना होती है, जिसमें जर्म पोर की संख्या सिक्स होती है। और ये जो एशिया है या एसियोस्पोर्स है, ये एसियोस्पोर्स जो है बारबेरिस वल्गेरिस पत्ती को इन्फेक्ट नहीं करेगा, ये इन्फेक्टिव होता है किसके लिए, व्हीट के लिए। तो इस वीडियो में हम जो है इसके लाइफ साइकिल के बारे में या जो पक्सीनिया ग्रेमिनिस है उसके लाइफ साइकिल के बारे में हमने पढ़ा। यहाँ पर हम देख लेते हैं कि जो पक्सीनिया ग्रेमिनिस है उसका लाइफ साइकिल किस तरह से कंप्लीट होता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जैसे पक्सीनिया ग्रेमिनिस का माइसीलियम है, माइसीलियम है और ये माइसीलियम, माइसीलियम में जो है बेसिडियो स्पोर्स बनेगा, बेसिडियो स्पोर, और बेसियो, बेसिडियो स्पोर जो होगा वो इन्फेक्ट करेगा बर्बेरिस वल्गेरिस यानी अल्टरनेट होस्ट को, इसको इन्फेक्ट करेगा। उसके बाद जो बर्बेरिस वल्गेरिस है इसमें एक स्पोर बनेगा जिसे कहते हैं एसियो स्पोर, एसियो स्पोर, और एसियो स्पोर जो है वो इन्फेक्ट करेगा, ये इन्फेक्ट करेगा व्हीट प्लांट को, ये इन्फेक्ट करेगा व्हीट प्लांट को। और व्हीट प्लांट में जो माइसीलियम बनेगा उस माइसीलियम में बेसिडियो स्पोर बनेगा और बेसिडियो स्पोर फिर इन्फेक्ट करेगा बर्बेरिस वल्गेरिस को और इसमें बनेगा एसियोस्पोर्स, और फिर एसियोस्पोर जो है वो इन्फेक्टिव होता है व्हीट के लिए और जो बेसिडियो स्पोर होता है वो इन्फेक्टिव होता है बर्बेरिस वल्गेरिस के लिए। उसके अलावा भी इसमें माइसीलियम में, व्हीट के अंदर माइसीलियम में बेसिडियोस्पोर्स, टेलियोस्पोर्स और यूरेडियोस्पोर्स, तीन तरह के स्पोर बनते हैं। लेकिन यहाँ पर जो बेसिडियोस्पोर्स होता है वो इन्फेक्टिव होता है बर्बेरिस वल्गेरिस के लिए और जो एसियोस्पोर्स है वो इन्फेक्टिव होता है व्हीट के लिए। और यहाँ पर आपको ये भी देखना है कि इस कवक का जो सेक्सुअल साइकिल है वो बर्बेरिस वल्गेरिस में चलता है, क्योंकि बर्बेरिस वल्गेरिस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रोसेस मिलता है इस कवक में, जबकि जो इसका व्हीट होस्ट है, मतलब जो व्हीट प्लांट है, व्हीट प्लांट के अंदर जो है केवल असेक्सुअल स्ट्रक्चर्स यानी स्पोर लाइक स्ट्रक्चर्स केवल इसमें बनते हैं। तो अगर सेक्सुअल स्ट्रक्चर की बात करें तो सेक्सुअल स्ट्रक्चर किसमें बनेगा, बर्बेरिस वल्गेरिस में। और जो असेक्सुअल स्ट्रक्चर्स या जो असेक्सुअल स्पोर्स हैं वो हमेशा व्हीट के अंदर बनते हैं इस माइसीलियम में। तो इस तरह से इसका जो डिजीज साइकिल या जो लाइफ साइकिल है वो कंप्लीट होता है।